नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में। यदि studyforcivilservices के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। studyforcivil.services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
Hello friends, welcome to studyforcivilservices। दोस्तों, यहाँ हमारे lowerpcs mains test series का टेस्ट नंबर 5 है, जो कि एक फुल लेंथ टेस्ट है। इससे पहले के जो 4 टेस्ट हैं ऑलरेडी चैनल पे अपलोड किए जा चुके हैं। यदि आपने नहीं देखा है तो वो भी जाकर के आप देख लें। जैसा कि आप सभी को पता है, lowerpcs का मेंस का एग्जाम ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को शेड्यूल्ड है। तो उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर 200 क्वेश्चंस का एक पूरा सेट तैयार किया गया है, जिसमें आपको मैथ, रीजनिंग, साइंस, हिंदी और जीएस, ये पूरे सेक्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स हम लोग GS, general studies part, science और हिंदी, साथ ही साथ कंप्यूटर, ये सारा हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बाकी जो मैथ और रीजनिंग का पार्ट है फ्रेंड्स, मैथ और रीजनिंग के आंसर्स मैं आपको बता दूँगा और उसे आप खुद से सॉल्व करना। यदि आपको कोई इशू आता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में वहाँ पर उसका सोल्यूशन पूछ सकते हैं, आंसर्स मैं आपको बता दूँगा। वहाँ पर हमारे जो मैथ के एक्सपर्ट हैं वो इसका जवाब आपको देंगे। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 26 से हमारा जीएस का पार्ट स्टार्ट होता है। 1 टू 25 क्वेश्चन जो है ये आपका रीजनिंग का है, तो इसके आंसर्स मैं आपको लास्ट में बताऊँगा। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 26 से, ठीक है। तो सबसे पहले जीएस पार्ट का सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, और क्वेश्चन है आपका फ्रेंड्स कि हड़प्पा कालीन स्थल सुरकोटडा का उत्खनन किस वर्ष किया गया था और इसके उत्खननकर्ता का नाम बताना है। Which year had the Harappan site Surkotada been excavated and name its excavator? ठीक है, तो दो क्वेश्चन है यहाँ पर। आंसर होगा फ्रेंड्स इसका डी, 1964 में जो सुरकोटडा है इसका उत्खनन किया गया था और इसके उत्खननकर्ता का नाम था जेपी जोशी। सुरकोटडा कहाँ पर है? तो ये आपका कच्छ गुजरात में है, ठीक है। तो इसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 है हमारा, ऋग्वैदिक काल में किन नदियों के लिए परुष्णी तथा शतुद्री नामों का प्रयोग किया जाता था? To which rivers were the names Parushni and Shatudri used in the Rigvedic period? तो जो परुष्णी थी फ्रेंड्स, इस ये आप कह सकते हैं रावी नदी को कहा जाता था, है ना। रावी नदी को आप परुष्णी कहते थे ऋग्वैदिक काल में, और जो सतलज रिवर है इसको शतुद्री कहा जाता था। तो सही आंसर हो जाएगा इसका बी। 27 का सही आंसर क्या होगा? बी, रावी नदी और सतलज नदी।
रावी और सतलज दोनों ही इंडस रिवर या फिर सिंध नदी की सहायक नदियाँ हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, तीर्थ यात्रा कर और जजिया कर को कब समाप्त किया गया था? तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, तीर्थ यात्रा कर और जजिया कर, तो इसका सही जवाब होगा आपका 1563 और 1564। जो तीर्थ यात्रा कर है फ्रेंड्स ये आपका 1563 में समाप्त किया गया था और जजिया कर को 1564 में समाप्त किया गया था। ये किसके द्वारा समाप्त किया गया था? तो जो मुगल एम्परर अकबर था, ठीक है, मुगल एम्परर अकबर के द्वारा इन्हें समाप्त किया गया था। ऐसा एक कहा जाता है स्टोरीज में कि 1563 में अकबर मथुरा के पास शिकार करने के लिए घूम रहा था, तभी उसने देखा वहाँ पर जो पिलग्रिमेज आए थे, मतलब वहाँ पर जो तीर्थयात्री आए थे, है ना, वो वहाँ पर उनसे जजिया, सॉरी तीर्थ यात्रा कर लिया जा रहा है, जिसको पिलग्रिमेज टैक्स भी कहा जाता था, ये वसूल किया जा रहा है। तो इसके बारे में उन्होंने उन्होंने जानना चाहा और पता किया कि ये क्यों वसूल किया जाता है। तो उन्हें पता चला कि जो तीर्थयात्री कर है ये सभी आप कह सकते हैं नॉन मुस्लिम्स या जो हिंदू थे, है ना, हिंदू से वसूल किया जाता है और जो उनके तीर्थ स्थल हैं वहाँ पर जब वो घूमने के लिए जाएँगे तो उनको ये टैक्स देना होगा। तो ये चीज़ अकबर को थोड़ा सा डिस्क्रिमिनेटरी लगा, क्योंकि वहाँ पर they are going to in search of the light of God. तो अकबर को लगा कि नहीं ये चीज़ गलत है, और जो टैक्स वसूल किया जाता था वो भी कोई यूनिफॉर्म नहीं था, एकदम आर्बिट्रेरी टैक्स था, जो भी ऑफिसर होता था उसकी मर्जी में जितना आता था वो उतना टैक्स कलेक्ट करता था। तो इसी चीज़ को देखते हुए अकबर ने तीर्थ यात्रा कर जो है आपका पंद्रह में समाप्त कर दिया। इसी के एक साल बाद पंद्रह में जजिया कर को समाप्त कर दिया गया। फ्रेंड्स जजिया कर लगता था नॉन इस्लामिक, आप कह सकते हैं सब्जेक्ट जो होते थे या नॉन मुस्लिम सब्जेक्ट्स होते थे इन एन इस्लामिक स्टेट, है ना। तो जजिया के साथ ही एक खराज भी था, ध्यान रखिएगा। तो अकबर ने जजिया कर को 1564 में समाप्त कर दिया था। तो सही ऑप्शन हो जाएगा सी 1563 और 1564। पानीपत दूसरी लड़ाई कब हुई थी फ्रेंड? तो पानीपत की दूसरी लड़ाई और हल्दी घाटी की लड़ाई कब लड़ी गई थी? उनतीसवां क्वेश्चन है हमारा। तो पानीपत की दूसरी लड़ाई आपकी पंद्रह में हुई थी और हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था वो आपका पंद्रह में हुआ था। तो फ्रेंड्स पानीपत के तीन बैटल हुए थे, तीसरे के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने कल डिस्कस किया था। पहला बैटल हुआ था 1526 में, याद रखिएगा, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। उसके बाद फ्रेंड्स जो पानीपत की दूसरी लड़ाई थी ये हुआ था आपका पंद्रह में, ये हुआ था अकबर और हेमू के बीच में, ठीक है। हुमायूं की मृत्यु हुई थी पंद्रह में और हुमायूं की मृत्यु के बाद हेमू ने दिल्ली का सीट अपने कब्जे में ले लिया था और अकबर ने उसी समय पर जो पंजाब में रिवोल्ट चल रहे थे उनको सप्रेस किया था। तो अकबर ने फर्दर अपने आप कह सकते हैं साम्राज्य विस्तार की नीति को अपनाते हुए दिल्ली पर अपनी पैठ जमाने के लिए आगे बढ़े और वहाँ पर अकबर और हेमू की लड़ाई हो गई पंद्रह में। तो इसी को बोला गया पानीपत की दूसरी लड़ाई, ठीक है। हल्दी घाटी का युद्ध फ्रेंड्स अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में लड़ा गया था, ठीक है, जिसमें आप कह सकते हैं कि जो मुगल एम्परर अकबर था उसकी सेना को कौन लीड कर रहा था, तो वो था आपका मानसिंह प्रथम, ठीक है, अम्बेर का।
तो ध्यान रखिएगा, पानीपत की दूसरी लड़ाई आपकी पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी और जो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था ये आपका पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है question number thirty. Question number thirty है India from Curzon to Nehru and after. पुस्तक के लेखक का आपको नाम बताना है। तो friends India from Curzon to Nehru and after ये आपकी दुर्गा दास की कविता, मतलब आप कह सकते हैं पुस्तक का नाम है। ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, India after, India from Curzon to Nehru and after, ये है दुर्गा दास की पुस्तक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, तयूनी आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? धर्म सभा की स्थापना कहाँ की गई थी? तो फ्रेंड्स जो तयूनी आंदोलन है, है ना, आप कह सकते हैं जो फराजी मूवमेंट हुआ था उसी के विद्रोह में या उसी के अगेंस्ट एक आंदोलन था तयूनी आंदोलन, और ये आपका स्टार्ट हुआ था 1839 में। फराजी मूवमेंट का शुरुआत कहाँ से हुआ था? तो बांग्लादेश ढाका से हुआ था, ध्यान रखिएगा। और जो आपका धर्म सभा है इसकी स्थापना की गई थी कलकत्ता में। ठीक है, तो जो धर्म सभा है it is established in Calcutta, और जो तयूनी मूवमेंट है ये आपका हुआ था 1839 में। तयूनी मूवमेंट 1839 में किसके अगेंस्ट में स्टार्ट किया गया था? तो जो फराजी मूवमेंट स्टार्ट हुआ था उसी के अगेंस्ट में ये मूवमेंट स्टार्ट किया गया था। ठीक है, और बेसिकली आप कह सकते हैं कि दोनों में ही मुस्लिम्स इन्वॉल्व थे, लेकिन जो तयूनी मूवमेंट था उसमें आप कह सकते हैं कि अपर क्लास मुस्लिम्स इन्वॉल्व थे या फिर लैंड लॉर्ड जो होते थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन और तृतीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन कब किया गया था? तो द्वितीय या सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस या द्वितीय गोलमेज सम्मेलन ये आपका 1931 में आयोजित किया गया था, और जो थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस या तृतीय गोलमेज सम्मेलन था ये आपका 1932 में आयोजित किया गया था। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number thirty three, the Servants of India Society की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई? तो 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले, जी के गोखले के द्वारा the Servants of India Society की स्थापना की गई थी। ठीक है, जिसने आप कह सकते हैं स्वदेशी मूवमेंट में एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 34, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस का गरम दल एवं नरम दल में विभाजन किया गया था? In which session of the INC Indian National Congress had the Congress been splitted into extremist and moderates? तो 1907 का फ्रेंड जो सूरत अधिवेशन था, है ना, सूरत अधिवेशन 1907 का, जिसकी अध्यक्षता की थी रास बिहारी घोष ने, तो ये आपका ट्वेंटी थर्ड सेशन था, ध्यान रखिएगा सूरत वाला। यहाँ पर गरम दल और नरम दल का स्प्लिट हुआ था, और ये दोबारा मिले कब थे? तो 1916 का जो लखनऊ अधिवेशन था, 1916 का जो लखनऊ अधिवेशन था आईएनसी का, है ना, जिसकी अध्यक्षता मजुमदार ने की थी, है ना, उसमें ये दोबारा से मिले थे। और उसी में आप कह सकते हैं कि 1916 का जो आईएनसी का सेशन हुआ था उसी को हम लोग लखनऊ पैक्ट के भी नाम से जानते हैं। पैक्ट किसके किसके बीच में हुआ था? तो पैक्ट आपका हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में। तो पैक्ट इनके बीच में हुआ था, और जो स्प्लिट हुआ था 1907 में वो स्प्लिट खत्म कब हुआ था? इसी 1916 में मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट्स के बीच में या फिर गर्म और नरम दल के बीच में। ट्वेंटी थर्ड सेशन था सूरत वाला, ये आपको ध्यान रखना होगा। क्रांति समाचार पत्र का संपादन कहाँ से और कब से शुरू किया गया? तो फ्रेंड्स क्रांति समाचार पत्र का संपादन महाराष्ट्र में 1927 से स्टार्ट किया गया था, ठीक है। क्रांति न्यूज़पेपर था, ये आपका महाराष्ट्र 1927 से शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36, अल्फांसो दी अल्बुकर्क को वायसराय कब बनाया गया था? तो 1509 में अल्फांसो दी अल्बुकर्क को वायसराय बनाया गया था। और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि 1510 में ही बैटल ऑफ गोवा हुआ था और 1530 में पुर्तगालियों ने गोवा को अपने भारतीय राज्य की राजधानी बना ली थी, ठीक है। तो इसका सही क्या जवाब क्या हो जाएगा? D, Alfonso de Albuquerque viceroy बना था 1509 में और पुर्तगालियों ने गोवा को अपने भारतीय राज्य की राजधानी कब बनाया था? 1530 में, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, पहाड़िया विद्रोह कब शुरू किया गया और र-, रखारवाड़ विद्रोह कहाँ पर शुरू किया गया? When was the Pahadiya rebellion started and where was the Kharwar rebellion started? तो फ्रेंड्स का सही जवाब हो जाएगा पहाड़िया जो आंदोलन था ये आपका 1778 में स्टार्ट किया गया था और जो खारवाड़ रिबेलियन था ये आपका बिहार से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। और खारवार जो आंदोलन था ये आपका कब स्टार्ट हुआ था? तो ये आपका 1870 में स्टार्ट हुआ था, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38, पश्चिम बंगाल राज्य का पुनर्गठन कब किया गया था? तो 1 नवंबर 1956 को, ठीक है, फर्स्ट ऑफ नवंबर 1956 को जो वेस्ट बंगाल है उसको रीऑर्गेनाइज किया गया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, निम्न में से कौन सा दर्रा सिक्किम को लासा से जोड़ता है? तो सिक्किम में आप कह सकते हैं जेलपला दर्रा जो है, जेलपला पास, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सिक्किम को ये लासा तिब्बत से जोड़ता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। विश्व शाकाहार दिवस और विश्व वानिकी दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाए जाते हैं? तो जो फ्रेंड्स विश्व शाकाहार दिवस है या फिर आप कह सकते हैं वर्ल्ड वेजिटेरियन डे, ये आपका 1 अक्टूबर को मनाया जाता है। और जो विश्व वानिकी दिवस है या इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट है, ये आपका 21 मार्च को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 41, गिद्ध संरक्षण परियोजना और लाल पांडा परियोजना को कब शुरू किया गया था? When were the vulture conservation, conservation project and the red panda project launched? तो फ्रेंड्स जो गिद्ध सर्वे संरक्षण परियोजना था ये आपका 2006 में स्टार्ट किया गया था और जो रेड पांडा प्रोजेक्ट है ये आपका 1996 में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। आप कह सकते हैं वर्ल्ड वाइड फंड या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के नेतृत्व में ये सारे प्रोजेक्ट चलते हैं रेड पांडा वाला खास तरह से। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, टिहरी बांध परियोजना और माता टीला बांध परियोजना किन नदियों से संबंधित है? तो friends to which rivers are the Tehri dam project and Mata Tila dam projects are related? तो फ्रेंड्स जो माता टीला डैम है ये आपका बेतवा नदी पे ध्यान रखिएगा, है ना। और बेतवा नदी किस नदी की ट्रिब्यूटरी है? तो ये आपकी यमुना रिवर की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, यमुना रिवर की ट्रिब्यूटरी है बेतवा। और बेतवा पे ही आप कह सकते हैं माता टीला डैम प्रोजेक्ट बनाया गया है। और उसके बाद अगर टेहरी की बात करें फ्रेंड्स तो टेहरी डैम प्रोजेक्ट है आपका भागीरथी रिवर पे, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 42 का आंसर क्या हो जाएगा? डी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, कुंचिकल जलप्रपात और जो बारेहिपानी जलप्रपात है ये कहाँ अवस्थित है? तो फ्रेंड्स जो कुंचिकल जलप्रपात है ये आपका कर्नाटक में है, ध्यान रखिएगा। कुंचिकल वाटरफॉल ये आपका कर्नाटक में है और जो बारेपानी वाटरफॉल है ये आपका उड़ीसा में है। तो फैक्चुअल क्वेश्चन है, आपको याद रखना होगा। 43 का आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, कर्नाटक और उड़ीसा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, सिलिमिनाइट और एंडेलुसाइट खनिजों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है भारत के अंदर? मतलब भारत में जितने राज्य उसमें उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है in the production of sillimanite and andalusite. तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश का सिलिमिनाइट में अगर आप देखेंगे तो तीसरा स्थान है और एंडोसुलाइट में देखेंगे तो फर्स्ट आप कह सकते हैं रैंक है या पहला स्थान है। तो एंडोसुलाइट जो मिनरल है उसमें भारत में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, एलुमिना और बॉक्साइट खनिजों के उत्पादन में वैश्विक स्तर पर भारत का कौन सा स्थान है? मतलब आप पूछ रहे हैं what is the place of India globally in the production of alumina and bauxite mineral. तो फ्रेंड्स ग्लोबल लेवल पे अगर इंडिया की पोजीशन की आप बात करेंगे तो बॉक्साइट के केस में, सॉरी अगर एलुमिना के केस की हम बात करें तो एलुमिना में भारत का चौथा स्थान है, फोर्थ पोजीशन है। और बॉक्साइट में अगर आप बात करेंगे तो बॉक्साइट में भारत का पांचवा स्थान है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, क्वेश्चन नंबर 46 है फ्रेंड्स, लुफ्थांसा यात्री विमान सेवा के किस देश में स्थित है और राम तनुरा तिल शोधशाला किस देश में अवस्थित है? दो क्वेश्चन थे। तो फ्रेंड जो लुफ्थांसा यात्री विमान सेवा है ये आपका जर्मनी का है, ध्यान रखिएगा। और जो तनु तनूरा तेल शोधशाला है या आप कह सकते हैं तनूरा ऑयल रिफाइनरी है, ये आपका सऊदी अरेबिया का है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। न्यूज़ में था इसलिए यहाँ पर इसको इंक्लूड किया गया है। क्वेश्चन नंबर 47 है, किस देश में विशाल कहवा बगानों को फजेंडा कहा जाता है? जो ह्यूज कॉफ़ी प्लांटेशंस होते हैं उनको फजेंडा किस कंट्री में कहा जाता है? ये आपका अगला क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ब्राजील। ब्राजील में फ्रेंड जो ह्यूज कॉफ़ी, बड़े बड़े कॉफ़ी प्लांटेशंस होते हैं उनको फजेंडा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन इसी में, in which river has the Aswan dam been built? तो आसवन बांध किस नदी पर निर्मित किया गया है? तो ये आपका नाइल रिवर हो जाएगा अफ्रीका के अंदर, ठीक है। नाइल रिवर, व्हाइट नाइल और ब्लू नाइल दो पार्ट में डिवाइड है। तो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि जो व्हाइट नाइल है उसका सोर्स कहाँ है, उद्गम स्थल व्हाइट नाइल का कहाँ पर है, प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट करके बताएँ। और जो नाइल रिवर की मेन स्ट्रीम है उसके ऊपर आपका आसवन डैम बनाया गया है। आसवन डैम फ्रेंड्स किस कंट्री के ज्यूरिडिक्शन में आता है? तो ध्यान रखिएगा इजिप्ट के, है ना, मिस्र या इजिप्ट के ज्यूरिडिक्शन में आपका आसवन डैम आता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 48, किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं के संरक्षण का प्रावधान दिया गया है? तो जो आपका आर्टिकल 49 है, है ना, आर्टिकल 49 है, ये आपका एक डीपीएसपी भी है, directive principle of state policy या फिर राज्य के नीति निर्देशक तत्व। तो आर्टिकल 49 में फ्रेंड्स ये बताया गया है कि जो प्रोविजन दिए गए हैं to protect of monuments, place and objects of national importance.
आपका 12 से 35 ये आपके फंडामेंटल राइट्स हैं। उसके बाद फ्रेंड 36 से इक्यावन ये आपके हैं डीपीएसपी, और फिर आपका 51 ए जो है ये आपका है फंडामेंटल ड्यूटी। तो ये आपको ध्यान रखना होगा आर्टिकल्स के बारे में, ठीक है। आर्टिकल 49 जो है ध्यान रखिएगा, ये आपका क्या बताता है, राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं के संरक्षण का प्रावधान। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा सिंधी भाषा को पंद्रहवीं भाषा के रूप में आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है? तो friend twenty first constitution amendment act जो है उसमें सिंधी भाषा को पंद्रहवीं भाषा के रूप में आठवीं या एट्थ शेड्यूल में शामिल किया गया है संविधान के अंतर्गत। दूसरा क्वेश्चन इसी में है कि संविधान के किस संशोधन अधिनियम के द्वारा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो national commission for backward classes है, उसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा प्रोवाइड किया गया है, ये क्वेश्चन है आपका। तो इसका आंसर हो जाएगा 102 है ना। तो जो 102वां संविधान संशोधन अधिनियम है 2018 का, इसके द्वारा जो national commission for backward classes है या फिर आप कह सकते हैं राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, इसको संवैधानिक दर्जा या कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। तो सिंधी को आठवीं अनुसूची में पंद्रहवीं भाषा के रूप में कब ऐड किया गया है? यह आपका ऐड किया गया है 1967 में ट्वेंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा। और जो national commission for backward classes है इसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस किस अमेंडमेंट के द्वारा प्रोवाइड किया गया है? तो ये आपका एक सौ संविधान संशोधन अधिनियम या फिर one zero two constitution amendment act of 2018। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 50, संविधान सभा की अल्पसंख्यक उप समिति और प्रक्रिया नियम समिति के अध्यक्ष कौन थे? Who were the presidents of the minority subcommittee and rules of procedure committee of the constituent assembly? तो फ्रेंड्स इसका जवाब हो जाएगा एच सी मुखर्जी और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, है ना। जो माइनॉरिटी सब कमेटी थी इसके अध्यक्ष थे फ्रेंड्स एच सी मुखर्जी, और जो रूल ऑफ प्रोसीजर कमेटी थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, संविधान सभा की सबसे महत्वपूर्ण समिति प्रारूप समिति का गठन कब किया गया था? तो यहाँ पर बात की जा रही है बेसिकली ड्राफ्टिंग कमेटी की। तो ड्राफ्टिंग कमेटी कब बनाई गई थी फ्रेंड? 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, है ना। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त 1947 को प्रारूप समिति या ड्राफ्टिंग समिति का गठन किया गया था। और जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि जो ड्राफ्टिंग कमेटी गठित की गई थी उसके चेयरमैन कौन थे, है ना, चेयरमैन कौन बनाए गए थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52, भारतीय संविधान के दो स्रोत एकल नागरिकता और राष्ट्रपति पर महाभियोग को किन देशों के संविधान से लिया गया है? From the constitution of which country have the two sources of the Indian constitution single citizenship and impeachment of president been taken. मतलब और भारत, भारतीय राष्ट्रपति पर महाभियोग और एकल नागरिकता किन किन देशों से लिया गया है? तो फ्रेंड जो एकल नागरिकता सिंगल सिटीजनशिप है ये आपका ब्रिटेन से लिया गया है, और जो राष्ट्रपति पर महाभियोग है या फिर इंपीचमेंट ऑन द प्रेसिडेंट है ये आपका संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। ध्यान रखिए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका से आपका इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट किस आर्टिकल में लिखा हुआ है? तो आर्टिकल 61 ध्यान रखिएगा, ठीक है। संविधान का जो आर्टिकल 61 है इट इज नथिंग बट आप कह सकते हैं related to the impeachment of the president. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 फ्रेंड्स कि निम्न में से भारत का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है और कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता के अंत से संबंधित है? तो friends, who among the following is the constitutional head of the India? तो constitutional head of the India या constitutional head of the union ये आपका प्रेसिडेंट होता है। और किस आर्टिकल में बात की गई है एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी की, तो ये आपका आर्टिकल 17। आर्टिकल 18 है फ्रेंड्स एबोलिशन ऑफ टाइटल, और आर्टिकल 16 जो आपका है prohibition of discrimination on the base of religion, race, caste, sex, place of birth in matters of public employment. ठीक है, चीफ जस्टिस ऑफ ये सुप्रीम कोर्ट जो ये आर्टिकल 19 की अगर चौथे ऑप्शन को हम लोग देखें तो आर्टिकल 19 में आपका राइट टू फ्रीडम्स लिखे हुए हैं। ठीक है, आर्टिकल 19 क्लॉज 2 में क्या लिखा हुआ है, तो आर्टिकल 19 क्लॉज 1 में सारे राइट्स लिखे हुए हैं, आर्टिकल 19 क्लॉज 2 में आपके सारे रिस्ट्रिक्शंस लिखे गए हैं। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा बी, प्रेसिडेंट और आर्टिकल 17। क्यों? क्योंकि जो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होता है वो राष्ट्रपति होता है, और किस आर्टिकल में एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी या अस्पृश्यता का अंत से संबंधित प्रावधान है, तो आपका आर्टिकल 17 है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 दिया हुआ है कि राजस्थान उच्च न्यायालय और सिक्किम उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? तो राजस्थान उच्च न्यायालय या राजस्थान हाई कोर्ट की स्थापना की गई थी 1949 में, और जो सिक्किम उच्च न्यायालय है, सिक्किम हाई कोर्ट है, इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1975 में। ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 55, माता रमाबाई अंबेडकर मैदान और India expo centre and mart कहाँ पर स्थित है? Where are the Mata Ramabai Ambedkar Maidan and India, India expo centre and mart located? तो फैक्चुअल क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, माता रमाबाई अंबेडकर मैदान ये आपका लखनऊ में है, और जो India expo centre and mart है ये आपका ग्रेटर नोएडा में है। ठीक है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला है 56, कजरी मेला और गढ़ मुक्तेश्वर मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है? तो फ्रेंड्स कजरी मेला आपका महोबा में लगता है, और जो गढ़ मुक्तेश्वर है ये आपका हापुड़ में आयोजित किया जाता है। ठीक है, अगला है 57, धोबिया नृत्य और मयूर नृत्य का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? Where are the Dhobiya dance and Mayur dance are organised? तो फ्रेंड्स जो धोबिया नृत्य है ये आपका पूर्वांचल क्षेत्र का नृत्य है, और जो मयूर नृत्य है, जो मयूर डांस है ये आपका ब्रज क्षेत्र का नृत्य है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, बमरौली हवाई अड्डा और खिरिया हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स बमरौली हवाई अड्डा आपका प्रयागराज में स्थित है, और जो खेरिया हवाई अड्डा है ये आपका आगरा में मौजूद है। तो बमरौली आपका प्रयागराज और खेरिया आपका हो जाएगा आगरा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान और सुरहा ताल पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान ये फ्रेंड्स आपका लखनऊ में है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, Indian Institute of sugar cane research ये आपका लखनऊ में है, और जो सुरहा ताल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये आपका बलिया में है। ठीक है, तो सुरहा ताल पक्षी विहार या बर्ड सेंचुरी, तो सुरहा ताल बर्ड सेंचुरी आपका कहाँ पर है? ये आपका बलिया में है। और जो भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान या Indian Institute of sugar cane research ये कहाँ पर है? तो ये आपका लखनऊ में है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, बीन्स और मटन के उत्पादन में, मटर के उत्पादन में उत्तर प्रदेश के कौन से जिले प्रथम स्थान पर हैं? तो फ्रेंड्स बीन्स में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपका आ जाएगा लखनऊ, और मटर के उत्पादन में फ्रेंड्स जालौन, ठीक है। तो बीन्स में आपका लखनऊ हो जाएगा और मटर में आपका जालौन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61, रेणुका आर्द्रभूमि क्षेत्र मतलब रेणुका वेटलैंड एरिया और नाल सरोवर वेटलैंड एरिया किन राज्यों में स्थित है? और ये दोनों ही ध्यान रखिएगा रामसर समझौते में शामिल किए जा चुके हैं। तो फ्रेंड जो रेणुका आर्द्रभूमि क्षेत्र है ये आपका हिमाचल प्रदेश में है, और जो नाल सरोवर आर्द्रभूमि क्षेत्र है ये गुजरात में है। रेणुका वेटलैंड एरिया हिमाचल प्रदेश में हो जाएगा और जो नाल सरोवर वेटलैंड एरिया है आपका गुजरात में हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62, कोचिकम ए एक अति संकटग्रस्त पौधे की प्रजाति है, यह पौधा किस राज्य में पाया जाता है? तो फ्रेंड जो कोचिकम है ये आपका हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है, ध्यान रखिएगा, है ना। Colchicum is a critically endangered species of a plant which is found in Himachal Pradesh. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63, मुदुमलाई राष्ट्रीय उद्यान और सिम बालबरा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो जो मुदुमलाई है ये आपका तमिलनाडु में है, और जो सिम बालबरा राष्ट्रीय उद्यान है ये आपका हिमाचल प्रदेश में है। मतलब मुदुमलाई नेशनल पार्क आपका हो जाएगा तमिलनाडु और सिम बालबरा नेशनल पार्क आपका हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64, थोरंग तलांग वन्यजीव अभ्यारण्य और रा, रातापानी वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? Where are the Thorong Talang wildlife sanctuary and Ratapani wildlife sanctuary located? तो फ्रेंड जो थोरंग तलांग वन्यजीव अभ्यारण्य है ये आपका मिजोरम में है, और जो रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये आपका मध्य प्रदेश में। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी, मिजोरम एंड मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है question number 65, Sanjay Dubri tiger reserve और अहमदाबाद टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित हैं? तो friends Sanjay Dubri tiger reserve ये आपका है मध्य प्रदेश में, बहुत इंपॉर्टेंट है अहमदाबाद टाइगर रिजर्व। तो अहम सॉरी अमराबाद टाइगर रिजर्व, अहमदाबाद नहीं है फ्रेंड्स, अमराबाद है, अमराबाद, ठीक है। अमराबाद टाइगर रिजर्व आपका तेलंगाना में है, कभी कभी बोलने में मिस्टेक हो जाती है, ठीक है। तो संजय दुबरी टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर है? संजय दुबरी टाइगर रिजर्व आपका मध्य प्रदेश में है, और अमराबाद टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर है? ये आपका तेलंगाना में। अमराबाद तेलंगाना में बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66, अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ की स्थापना कब की गई? When was the International Union for Conservation of Nature established and where is its headquarter located? तो फ्रेंड्स 1948 में International Union for Conservation of Nature की स्थापना की गई थी, और जो इसका हेडक्वार्टर है ये आपका ग्लैंड में लोकेटेड है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, ग्लैंड। तो 66 का आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, निम्न में से कौन सी पंचवर्षीय योजना जॉन डब्ल्यू मुलर मॉडल पर आधारित थी? तो फ्रेंड्स ये थी आपकी आठवीं पंचवर्षीय योजना, ठीक है, आठवीं पंच जो एट्थ फाइव ईयर प्लान था ये आपका जॉन डब्ल्यू मुलर मॉडल पे डिपेंडेंट था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68, निम्न में से कौन सी समिति का गठन बैंकों में धोखाधड़ी को रोकने के लिए किया गया था? तो ये आपकी ए घोष समिति थी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बैंकों में धोखाधड़ी या फिर फ्रॉड्स इन बैंक्स, इनको प्रिवेंट करने के लिए, इनको रोकने के लिए ए घोष समिति का गठन किया गया था। बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। भारतीय जीवन बीमा निगम या फिर life insurance corporation of India की स्थापना कब की गई और इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना 1 सितंबर 1956 में हुई थी और इसका मुख्यालय फ्रेंड्स मुंबई में है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। एल आई सी की बात यहाँ पर की जा रही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70, निगम कर और व्यय कर से संबंधित सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो फ्रेंड्स जो निगम कर है ये किसके द्वारा लगाई जाती है? तो निगम कर आपकी केंद्र सरकार द्वारा आप कह सकते हैं लगाई जाती है, और जो व्यय कर है ये भी आपकी केंद्र सरकार द्वारा ही लगाई जाती है, और ये दोनों ही निगम कर और व्यय कर दोनों ही इन सॉरी डायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, डायरेक्ट टैक्स है, या आप कह सकते हैं प्रत्यक्ष कर है। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा कि जो निगम कर या सॉरी जो कॉर्पोरेट टैक्स या फिर जो एक्सपेंडिचर टैक्स है, they are direct taxes levied by the central government, ठीक है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हुआ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, कोस्पी शेयर मूल्य सूचकांक और मिड डैक्स शेयर मूल्य सूचकांक ये कहाँ के हैं? तो आप कह सकते हैं जो कोस्पी शेयर मूल्य सूचकांक है या फिर जो कोस्पी स्टॉक प्राइस इंडेक्स है ये आपका दक्षिण कोरिया का है, और जो mid DAX stock price index है ये आपका जर्मनी का है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो मिड डैक्स स्टॉक प्राइस इंडेक्स ये आपका जर्मनी से बिलोंग करता है, और जो कोस्पी स्टॉक प्राइस इंडेक्स है या शेयर सूचकांक है ये आपका साउथ कोरिया से बिलोंग करता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन को कब शुरू किया गया था? तो ऐसे क्वेश्चन देखिए बहुत ज़्यादा हम लोगों ने यहाँ पर इंक्लूड किए हैं क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा देखे जाते हैं बेसिकली यूपीपीएससी के पेपर में, और लोअर पीसीएस के पेपर में परीक्षा का स्तर उच्च रखने को बोल ही दिया गया है, तो फैक्ट्स पे आपको मजबूत रहना है ना। तो फ्रेंड्स राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य, स्वास्थ्य मिशन जिसको आप कहते हैं नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, ये आपका लॉन्च किया गया था 12 अप्रैल 2005 को। और अगला क्वेश्चन इसी में है कि निर्मल ग्राम पुरस्कारों की शुरुआत कब की गई थी? निर्मल ग्राम जो पुरस्कार है ये कब स्टार्ट किए गए? तो ये आपके स्टार्ट किए गए थे 24 फरवरी 2005 को। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73, अजंता गुफाएँ और एलोरा गुफाओं को कब यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों की सूची में शामिल किया गया था? तो दोनों को ही आप कह सकते हैं 1983 में विश्व विरासत स्थलों की सूची में शामिल किया गया था। 73 का आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74, गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर बेसिकली पूछा जा रहा है जो कैलकुलेशन और कंपैरिजन होता है, है ना, इसके लिए आप कंप्यूटर के किस भाग का यूज़ करते हैं? तो उसके लिए हम लोग अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट के सहारा लेते हैं जिसको हम लोग एएलयू बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स इसी में अगला क्वेश्चन है कि सीपीयू के एएलयू में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो friends which of the following is used in ALU of CPU arithmetic logical unit जो होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का, उसमें किसका यूज किया जाता है? तो उसमें रजिस्टर का यूज किया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75, आकार के आधार पर कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं? आकार के आधार पर फ्रेंड्स कंप्यूटर सात प्रकार के होते हैं, ध्यान रखिएगा। और सामान्य रूप से किस प्रकार का कंप्यूटर प्रयोग किया जाता है, तो जो डिजिटल कंप्यूटर है, डिजिटल कंप्यूटर इसका हम लोग जनरली यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, कंप्यूटर में फंक्शन की जो फंक्शन की होती है की संख्या कितनी होती है, निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस है? दो क्वेश्चन है। तो जो आप फंक्शन की आपको पता होगा F one, F two, F three है ना, इस तरह से आपका एफ ट्वेल्व तक होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो टोटल बारह फंक्शन की होती हैं, जो एफ वाली सीरीज सब कीबोर्ड में सबसे ऊपर होती है, F one, F two, F three, F four है ना, तो ऐसी एफ ट्वेल्व तक होती हैं, तो ये बारह होती हैं। और उसके बाद फ्रेंड पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सी आउटपुट, आउटपुट डिवाइस है, तो फ्रेंड जो बार कोड रीडर है, है ना, सॉरी बार कोड रीडर नहीं, जो प्रिंटर है, ये आपका आउटपुट डिवाइस होगा। क्यों? क्योंकि इसमें जब आप इनपुट देते हो तो आउटपुट आपको प्रिंटर प्रिंट के माध्यम से दे देता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी बारह और प्रिंटर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77, लाइन प्रिंटर एक मिनट में कितने कैरेक्टर प्रिंट करता है? और इसी में दूसरा है कि जीपीईजी का पूर्ण रूप क्या है। तो आप देखते होंगे अगर आपकी जो फोटो होती है, बेसिकली जो इमेज होती है, वो या तो जेपीजी फॉर्मेट में होती है या फिर जेपीईजी फॉर्मेट में होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड जेपीईजी का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप, ठीक है, जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप। तो इसमें आप देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन है आपका, इसमें ऑप्शन है यहाँ पर सी ऑप्शन देख लीजिए, जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट्स ग्रुप जो होता है ये आपका जेपीईजी का फुल फॉर्म हो गया। और जो लाइन प्रिंटर होता है वो एक मिनट में कितने कैरेक्टर्स को प्रिंट करता है, तो 200 से लेकर के 2000 कैरेक्टर्स को ध्यान रखिएगा। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, आईबीएम का फुल फॉर्म क्या है? तो बहुत ही ईजी है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन है ना, ये आईबीएम का फुल फॉर्म है। पास्कल क्या है? तो आप कह सकते हैं कि कंप्यूटर की एक भाषा है। वैसे आप इसको दाब का मात्रक भी कहते हैं, लेकिन अगर आपका कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है तो जो पास्कल है ये आपका कंप्यूटर की एक भाषा भी है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79, जावा कोबोल बेसिक किस प्रकार की भाषाएँ हैं? तो जावा कोबोल बेसिक ये सारे ही आपकी हाई लेवल लैंग्वेजेस में आती हैं, ध्यान रखिएगा। और आपसे अगला क्वेश्चन पूछा गया कि एक टेराबाइट कितने बाइट्स के बराबर होता है? तो जो एक टेराबाइट होता है फ्रेंड्स वो 1024 गीगाबाइट के बराबर होता है, ठीक है। जो वन टीबी होता है उसमें एक हज़ार जीबी होते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। एक टीबी में एक हज़ार जीबी होते हैं और आज तक आजकल अमूमन जितनी भी हार्ड डिस्क आती हैं वो एक टीबी की तो होती हैं। इवन जो नए आप सिस्टम भी ले रहे हो, अगर आप प्राइस रेंज में थोड़ा सा ऊपर जाओ ट्वेंटी टू थर्टी थाउजेंड में, तो आपको वन टीबी स्टोरेज का कंप्यूटर भी दिया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80। तो फ्रेंड्स 80 में है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में दिव्यांगों के लिए देश में अपनी तरह का पहला स्टेडियम बनाया गया है? तो ये आपका लखनऊ होगा, ध्यान रखिएगा। Recently in which city of Uttar Pradesh the first stadium of its kind in the country has been built for the differently abled या दिव्यांग पर्सन्स, तो ये आपका आंसर होगा लखनऊ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81, हाल ही में किस मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन ने देश की पहली फास्टैग यूपीआई आधारित कैशलेस पार्किंग सुविधा शुरू की है? तो फ्रेंड जो डीएमआरसी है।
दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन है ना, इसके द्वारा आप कह सकते हैं कि पहली फास्टैग यूपीआई आधारित कैशलेस पार्किंग सुविधा स्टार्ट की गई है। Which metro rail corporation has recently launch the country's first FASTag UPI based cashless parking facility, तो वो हो जाएगा आपका डीएमआरसी। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 82, टोक्यो ओलंपिक में भारतीय पहलवान रवि कुमार दहिया ने पुरुषों के सत्तावन किलोग्राम फ्री स्टाइल वर्ग में कौन सा पदक जीता है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो जो विजय, अ, रवि कुमार दहिया हैं, ध्यान रखिएगा भारतीय पहलवान है, तो 57 केजी फ्री स्टाइल जो ग्रुप है उसमें ये लड़ते हैं और ये हाल ही में टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक जीत करके लाए हैं, ठीक है, silver medal. Which medal has been won by Indian wrestler Ravi Kumar Dahiya in men's 57 KG free style category at the Tokyo Olympics? तो फ्रेंड्स ये सिल्वर मेडल जीत के लाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83, हाल ही में ग्रामीणों को स्वच्छ जल के महत्व के बारे में जानकारी देने के लिए किस राज्य या उत्तर केंद्र शासित प्रदेश ने पानी माह शुरू किया है? तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा लद्दाख के द्वारा पानी माह स्टार्ट किया गया है, है ना। रिसेंटली विच स्टेट और UT has started Pani Maah to inform the villagers about the importance of clean water, तो इसका आंसर हो जाएगा लद्दाख। टोक्यो ओलंपिक 2020 के पदक तालिका में कितने पदक के साथ यूएसए शीर्ष स्थान पर रहा है? तो जो टोक्यो ओलंपिक्स में 2020 में ध्यान रखिएगा अमेरिका के द्वारा 113 पदक जीते गए हैं, जिसके कारण वो नंबर वन या शीर्ष स्थान पर रहा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85, हाल ही में भारतीय एथलेटिक्स महासंघ के, ए, ने किस दिन को राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है? तो इसका आंसर होगा 7 अगस्त, ठीक है। Recently the athletic federation of India has declared which day to be celebrated as national javelin throw day, तो इसका आंसर हो जाएगा 7 अगस्त। उसके बाद नीरज चोपड़ा का नाम आपको नहीं भूलना चाहिए यहाँ पर। 86 है आपका, हाल ही में किस राज्य सरकार ने काकोरी ट्रेन कांड का नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन डे रख दिया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश सरकार। योगी जी के द्वारा अनाउंसमेंट किया गया था। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी ट्रेन कांड का नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन डे रख दिया है। Which government has recently change the name of Kakori train conspiracy to Kakori train action day, तो इसका आंसर हो जाएगा गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87, भारतीय रेलवे ने एक एक एकीकृत वन स्टॉप समाधान रेल मदद लॉन्च किया है। रेल मंत्रालय के टोल फ्री नंबर 139 पर सेवा कितने भाषाओं में उपलब्ध है? तो देखिए यहाँ पर दो इन्फॉर्मेशन है। पहला कि जो एकीकृत वन स्टॉप समाधान है या फिर इंटीग्रेटेड वन स्टॉप सॉल्यूशन, उसका नाम क्या है? रेल मदद। और जो टोल फ्री नंबर है उसका नंबर है 139। और ध्यान रखिएगा ये कितने भाषाओं में उपलब्ध है, तो ये आपकी टोटल 12 भाषाओं में उपलब्ध है, ठीक है। तो जो आपका इंटीग्रेटेड वन स्टॉप सॉल्यूशन है ये, या फिर जो टोल फ्री नंबर है 139, ये आपके 12 भाषाओं में उपलब्ध है, ठीक है, इंडियन रेलवे की। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन इसमें क्वेश्चन नंबर 88, हाल ही में शहरी क्षेत्र में सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो recently which has become the first state in the country to recognise community forest resource right in the urban areas तो इसका आंसर होगा फ्रेंड्स छत्तीसगढ़। ध्यान रखिएगा, हाल ही में छत्तीसगढ़ ने शहरी क्षेत्र में सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता दी है, ठीक है? तो इसका आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89 पहले हिमालयी फ़िल्म महोत्सव 2021 की मेजबानी कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश करेगा? विच स्टेट और union territory will host the first Himalayan film festival 2021 तो फ्रेंड्स ये किया जाएगा लद्दाख के द्वारा। लद्दाख पहले हिमालयन फ़िल्म फ़िल्म फेस्टिवल 2021 की होस्टिंग करेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90 हाल ही में किस मंत्रालय ने शहरी स्व सहायता समूह उत्पादनों के विपणन के लिए सोन चिरैया लॉन्च किया है? Which ministry has recently launched Son Chiraiya for marketing of urban self help group products तो फ्रेंड्स का सही जवाब होगा ministry of housing and urban affairs ठीक है? जो मुहा है ministry of housing and urban affairs इसके द्वारा ये सोन चिरैया जो आप कह सकते हैं marketing self help group products को लॉन्च करने के लिए ये पहल है सोन चिरैया किसके द्वारा? Ministry of housing and urban affairs के द्वारा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 91 हाल ही में भारत की पहली मवेशी जीनोमिक चिप इंडिगो किसके द्वारा जारी की गई है? तो who has recently released India first cattle genomic chip Indigau है ना? इंडी गाऊ आप कह सकते हैं, गाय के ऊपर ये बनाया गया है इंडिया और गाय को मिक्स करके इंडी गाऊ तो फ्रेंड्स ये आपका डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा जारी किया गया, ध्यान रखिएगा। ठीक है, हाल ही में भारत की पहली मवेशी जीनोमिक चिप जो है आपकी इंडी गाऊ है और ये किसके द्वारा जारी की गई है? तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92 हाल ही में किस राज्य ने स्वास्थ्य योद्धा पोर्टल लॉन्च करते हुए राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवक अभियान की शुरुआत की है? Which state government has recently launch the Rashtriya Swasthya Sevak Abhiyan by launching health warrior portal तो health warrior portal friends launch किया गया है उत्तर प्रदेश के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवक अभियान जो है है ना, आप कह सकते हैं इसको लॉन्च करते ही एक पोर्टल लॉन्च किया गया इससे एसोसिएटेड जिसका नाम है हेल्थ वॉरियर पोर्टल और इस पोर्टल को किस स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो उत्तर प्रदेश के द्वारा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93 हाल ही में किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना शुरू की है? Which state government has recently launched Rajiv Gandhi Gramin Bhoomihin Mazdoor Nyay Yojana? तो फ्रेंड्स का आंसर होगा छत्तीसगढ़। हाल ही में छत्तीसगढ़ ने ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना स्टार्ट की है, ठीक है, छत्तीसगढ़ के द्वारा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94 हाल ही में किस देश ने संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों की सुरक्षा में मदद के लिए यूनाइटेड अवेयर्स तकनीक प्लेटफॉर्म शुरू करने की घोषणा की है? Which country has recently announced the launch of Unite Aware technology platform to help protect UN peace keepers? तो फ्रेंड्स का आंसर होगा इंडिया। हाल ही में भारत ने संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों की सुरक्षा में मदद के लिए यूनाइटेड अवेयर तकनीक प्लेटफॉर्म की शुरुआत करने की घोषणा की है। तो किसने की है? इसका आंसर होगा भारत या इंडिया। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95, मलेरिया के प्रति जागरूकता को फैलाने के उद्देश्य से 20 अगस्त को विश्व मच्छर दिवस 2021 मनाया गया। इसकी थीम क्या थी? World mosquito day 2021 was celebrated on twentieth of August with the aim of spreading awareness about malaria. What was its theme? तो friends reaching the zero malaria target, ध्यान रखिएगा, reaching the zero malaria target इसकी थीम थी, ठीक है। मतलब कि जो मलेरिया का गोल है उसको जीरो, मतलब जीरो मलेरिया केसेस हो, ऐसा गोल रखा गया है। 20 अगस्त को विश्व मच्छर दिवस या वर्ल्ड मॉस्किटो डे 2021 का आयोजन किया गया है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96। 96 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस यूनिवर्सिटी का नाम बदलकर मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय कर दिया है? Recently which university has been renamed as Maa Shakumbhari university by government of Uttar Pradesh? तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा सहारनपुर स्टेट यूनिवर्सिटी, ठीक है। सहारनपुर स्टेट यूनिवर्सिटी का नाम बदल करके मां शाकुंभरी यूनिवर्सिटी रख दिया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। तो सहारनपुर स्टेट यूनिवर्सिटी इसका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97, हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े mobile event mobile world congress या एम डब्ल्यू सी 2021 का आयोजन कहां पर किया गया? तो ये आपका बार्सिलोना में किया गया था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। जो मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस एम डब्ल्यू सी 2021 है ये आपका बार्सिलोना में आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98, हाल ही में किस बैंक ने दुकानदार ओवरड्राफ्ट योजना शुरू की है, है ना? Which bank has recently launched Dukandar overdraft scheme? तो फ्रेंड्स ये H D F C bank के द्वारा स्टार्ट किया गया है। दुकानदार ओवरड्राफ्ट स्कीम ये H D F C bank के द्वारा स्टार्ट किया गया है। अगला क्वेश्चन है question number 99, Azadi freedom fascism fiction नामक पुस्तक किसने लिखी है? Who has written the book titled Azadi freedom fascism and fiction? तो फ्रेंड्स इसका इनके राइटर हैं अरुंधति रॉय, ठीक है। अरुंधति रॉय के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है आज़ादी फ्रीडम फासिज्म और फिक्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 100, हाल ही में Balakot air strike how India avenged Pulwama नामक पुस्तक किसने लिखी है? Who has recently written the book Balakot air strike how India avenged Pulwama? तो फ्रेंड्स इसके लेखक थे आपके मनन भट्ट, ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट किताब है मनन भट्ट, है ना। बालाकोट एयर स्ट्राइक के ऊपर ये बुक लिखी गई है हाउ इंडिया एवेंज्ड पुलवामा, है ना, किस तरह से इंडिया ने पुलवामा का बदला, बदला लिया, तो इस ये बुक लिखी गई थी मनन भट्ट के द्वारा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 101, आपको सही विकल्प का चयन करना था।
अग्नाशय एक मिश्रित ग्रंथि है, मतलब the pancreas is a mixed gland. और दूसरा है यकृत एक अंतःस्रावी ग्रंथि है, तो the liver is an endocrine gland. तो फ्रेंड सेकंड ऑप्शन जो है liver is an endocrine gland, ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, सॉरी ये आपका गलत हो जाएगा। और जो पैंक्रियाज है, है ना, अग्नाशय, ये एक मिश्रित ग्रंथि है, तो पैंक्रियाज मिक्स्ड ग्लैंड ये करेक्ट हो जाएगा। और दूसरा वाला ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएगा फ्रेंड, जो लीवर होती है ये एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन ओनली, ठीक है। मैं फिर से बता रहा हूँ कि जो आंसर होगा इसका, अग्नाशय एक मिश्रित ग्रंथि ही है, जो पैंक्रियाज होता है it is a mixed gland, तो यही आपका सही है। यकृत एक अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है, एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है, इसलिए दूसरा ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 102, थायराइड ग्रंथि का भार कितना होता है और किस रोग को थायराइड की आत्महत्या कहते हैं? तो फ्रेंड जो हाशिमोटो रोग होता है इसको थायराइड की आत्महत्या या फिर सुसाइड ऑफ थायराइड कहा जाता है, हाशिमोटो। और उसके बाद अगर पूछा जाए थायराइड ग्रंथि का भार कितना होता है, वेट ऑफ थायराइड ग्लैंड, तो फ्रेंड्स 25 से लेकर के 30 ग्राम तक है ना, 25 टू 30 ग्राम्स ये जो आपका थायराइड ग्लैंड होता है इसका वेट होता है, ठीक है। हाशिमोटो रोग या हाशिमोटो जो डिजीज होती है ये आप कह सकते हैं सुसाइड ऑफ थायराइड होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 103, निम्नलिखित में से कौन से प्राकृतिक फाइबर नहीं है? तो जो रेशम, कपास और पटसन है फ्रेंड्स ये, या फिर आप कह सकते हैं सिल्क, कॉटन और जूट, ये आपके नेचुरल फाइबर हैं। लेकिन जो पॉलिस्टर है, है ना, ये आपका मैन मेड या फिर आर्टिफिशियल फाइबर होता है, प्राकृतिक फाइबर नहीं होता है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 104, सही विकल्प का चयन करना था। हड्डियाँ और उपास्थि मानव शरीर के कंकाल का निर्माण करते हैं, मतलब bones and cartilage form the skeleton of the human body, तो बिल्कुल सही है। और दूसरा है cockroaches have hard covering in their body and feets, तो फ्रेंड दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, बोथ वन एंड टू इसका आंसर हो जाएगा। सही विकल्प का आपको चयन करना था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 105, पत्ती का वह भाग जिससे वह तने से जुड़ा होता है उसको क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स पत्ती का वो भाग डंठल कहलाता है या फिर पिटोले कहलाता है, ठीक है। डंठल या पिटोले पट्टी पत्ती का वह भाग होता है जिसके आप कह सकते हैं वजह से वो तने से जुड़े रहता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 106, भारत में जूट मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल, बिहार और असम में उगाया जाता है, पहला ऑप्शन था। दूसरा ऑप्शन है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा शैवाल अपना भोजन तैयार नहीं कर सकते, तो फ्रेंड्स ये दूसरा ऑप्शन है, ये आपका गलत हो जाएगा। शैवाल जो होते हैं, ये जो एल्गाई होते हैं, ये भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा ही भोजन उत्पन्न करते हैं, ध्यान रखिएगा। भारत में जूट मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल, बिहार और असम में, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा वन ओनली, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 106, मानव में कितने जोड़ी क्रैनियल तंत्रिकाएँ और स्पाइनल तंत्रिकाएँ पाई जाती हैं? How many pairs of cranial nerves and spinal nerves are found in the humans? तो फ्रेंड्स का आंसर हो जाएगा जो क्रैनियल, आप कह सकते हैं क्रैनियल नर्व्स होती हैं ये आपकी 12 जोड़ी होती हैं, और जो स्पाइनल नर्व्स होती हैं ये आपकी 31 जोड़ी पाई जाती हैं, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 108, सेरेब्रम का मुख्य कार्य शरीर में संतुलन बनाए रखना है, तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। और सेरिबैलम बुद्धिमत्ता, चेतना शक्ति और स्मरण शक्ति का केंद्र, दोनों ही गलत है, तो आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इनका सही जवाब क्या होगा? जो सेरेब्रम है इसका मुख्य काम, काम क्या होगा? बुद्धिमत्ता, चेतना शक्ति और स्मरण शक्ति का केंद्र होता है सेरेब्रम। और जो सेरिबैलम होता है ये आपका, इसका मुख्य कार्य शरीर में संतुलन बनाए रखना। मतलब हम, मतलब हम लोग कह सकते हैं कि ये दोनों स्टेटमेंट इन्वर्सली रिटर्न है ना। तो सेरेब्रम का यहाँ लिखा हुआ है और जो सेरिबेलम होता है इसका यहाँ पर लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 109, जरा दूरदृष्टिता में व्यक्ति उत्तल लेंस के चश्मे का प्रयोग करता है, person uses glass of convex lens in the presbyopia. तो फ्रेंड्स जो जरा दृष्टि दृष्टि दोष होता है उसमें लिखा हुआ है कि convex lens in the presbyopia इसका यूज किया जाता है। और दूसरा ऑप्शन लिखा हुआ है कि a person uses glasses of concave lens in the myopia, निकट दृष्टि दोष में व्यक्ति अवतल लेंस के चश्मे का प्रयोग करता है। तो फ्रेंड्स दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट लिखे हुए हैं, ध्यान रखिएगा। तो वन एंड टू दोनों ही इसके करेक्ट आंसर होंगे, सी इसका राइट आंसर होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 110 मतलब 110, रुधिर के जमने में किस खनिज की आवश्यकता होती है? तो फ्रेंड्स रुधिर के जमने में कैल्शियम की आवश्यकता होती है। और किस विटामिन की कमी से फैटी लीवर रोग होता है? Deficiency of which vitamin causes fatty liver disease, तो ये आपका कोलिन हो जाएगा, ठीक है। जो कोलिन विटामिन होता है इसकी कमी से आप कह सकते हैं फैटी लीवर रोग होता है, ध्यान रखिएगा। और रुधिर के जमने में किस खनिज की आवश्यकता होती है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा कैल्शियम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 111, पेप्सिन कैसिनोजन प्रोटीन को केसिन में बदलता है, तो ये आपका गलत लिखा हुआ है। रेनिन प्रोटीन को पे दोनों ही गलत लिखे हुए हैं, एक्चुअली दोनों इन्वर्सली रिटर्न है, है ना। जो पेप्सिन होता है फ्रेंड्स ये प्रोटीन को पेप्टोन में बदलता है। पेप्सिन क्या करता है? प्रोटीन को पेप्टोन में बदलता है। और जो रेनिन होता है ये कैसिनोजन को केसिन में बदलता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि ये दोनों ही उल्टा लिखा हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 112, निम्नलिखित में से कौन सा एक एंजाइम है? तो फ्रेंड्स वैसोप्रिन, गैस्ट्रिन, ट्रिप्सिन और केराटिन। तो फ्रेंड जो ट्रिप्सिन है ये आपका एंजाइम होता है। 112 क्वेश्चन हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सी ट्रिप्सिन। अगला क्वेश्चन है कि सही विकल्प का आपको चयन करना है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन आदि द्वितीयक पोषक तत्व हैं, तो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन ये आपके मुख्य पोषक तत्व होते हैं, ध्यान रखिएगा। जो प्राइमरी है ना न्यूट्रिएंट्स हैं उनमें आपके आते हैं ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन। अगला लिखा तो पहला गलत हो गया। दूसरा क्या है? अखरोट जुगलेंडिसी कुल का वृक्ष है, walnut is a tree of Juglandaceae family. तो फ्रेंड्स इसमें आप कह सकते हैं कि जो दूसरा ऑप्शन है वो आपका करेक्ट लिखा हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा केवल दो, ठीक है। तो पहला गलत क्यों हो गया? क्योंकि ये द्वितीय पोषक तत्व लिखा है, मतलब सेकेंडरी न्यूट्रिएंट, जबकि ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन आपके प्राइमरी न्यूट्रिएंट या प्राथमिक पोषक तत्व के अंतर्गत या श्रेणी में रखे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 114, किस तापमापी में हाइड्रोजन या नाइट्रोजन गैस का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड जो गैस तापमापी होता है, है ना, जो गैस तापमापी है, जो गैस थर्मोमीटर होता है, उसमें हाइड्रोजन या नाइट्रोजन का यूज किया जाता है। अगला है क्रेस्कोग्राफ या वायु दाब मापी का आविष्कार किसने द्वारा किया गया था या किसने किया था? तो फ्रेंड जो क्रेस्कोग्राफ है इसको आपका जगदीश चंद्र बोस ने खोजा था, है ना, जगदीश चंद्र बोस। और जो आपका बैरोमीटर है it is invented by E Torricelli, है ना, ई टॉरसेली भी कहा जाता है या ई टोरिसेली, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 116, एल्कोहल तथा बर्फ की विशिष्ट ऊष्मा कितनी होती है? तो फ्रेंड्स एल्कोहल की विशिष्ट ऊष्मा 0.60 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेंटीग्रेड होती है और जो बर्फ होती है उसकी ऊष्मा कितनी होती है, विशिष्ट ऊष्मा स्पेसिफिक हीट कितनी होती है, ये आपकी आ जाएगी 0.50 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन 117, वेग प्रवणता का विमीय सूत्र क्या होगा? What is the dimensional formula for the velocity gradient? तो वेलोसिटी ग्रेडियंट का डायमेंशनल फॉर्मूला होता है फ्रेंड्स वन अपॉन टी होता है, ध्यान रखिएगा। तो इसको टी इनवर्स भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अनुदैर्ध्य विकृति किसे कहते हैं, है ना? तो what is the longitudinal strain? तो जब वस्तु की लंबाई में परिवर्तन होता है आप कह सकते हैं तो आपका अनुदैर्ध्य विकृति होती है, ठीक है, या फिर longitudinal strain when the length of an object changes, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 119, विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति और सूर्य और तारों का ताप मापने के लिए किन यंत्रों का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स जो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, है ना, उन, उनकी आवृत्ति या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की जो फ्रिक्वेंसी होती है उसको ओंडोमीटर की सहायता से नापा जाता है। और सूर्य और तारे या अन्य तारों का ताप नापने के लिए किस यंत्र का यूज किया जाता है? तो ये आपका पायरोमीटर होता है। जो पायरोमीटर होता है वो बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं हाईएस्ट टेम्परेचर को मापने या मेजर करने के लिए यूज में लाया जाता है। जिस निश्चित तापमान पर द्रव ठोस में बदल जाए उसे क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स जिस निश्चित तापमान पर जो द्रव है, लिक्विड है, वो अगर सॉलिड में बदल जा रहा है तो उसे हम फ्रीजिंग पॉइंट कहते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है, या फिर हिमांक। अगला क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन नंबर 121, जब पानी को 0 डिग्री सेंटीग्रेड से 4 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में गर्म किया जाता है तो उसका आयतन क्या होगा? तो फ्रेंड्स पहले आपको पता है घटेगा, है ना, उसके बाद तो बढ़ता ही है, तो पहले घटेगा और कणों के द्वारा ऊष्मा स्थानांतरण की क्रिया को कंडक्शन कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। When water is heated between 0 degree to 4 degree centigrade its volume is decreases, what is action of the heat transfer by the particle? तो action of heat transfer by particle जो होता है वो आपका कंडक्शन होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 122, दंत चिकित्सक किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो दंत चिकित्सक अवतल दर्पण का यूज करते हैं। और पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये आपका परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है, या फिर जो पेरिस्कोप होता है ये आप कह सकते हैं कि कॉन्सेप्ट ऑफ रिफ्लेक्शन पे काम करता है, और जो डेंटिस्ट होता है वो कॉनकेव मिरर का यूज करता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 123, 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर हाइड्रोजन में ध्वनि की चाल मीटर पर सेकंड कितनी होती है? तो 25 डिग्री डिग्री सेंटीग्रेड पर हाइड्रोजन में जो ध्वनि की चाल होती है वो होती है फ्रेंड्स बारह सौ चौरासी मीटर पर सेकंड। ठीक है, बारह सौ चौरासी मीटर पर सेकंड। अगला क्वेश्चन है, वस्तु का रंग निम्न में से किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? और दूसरा इसी में है कि प्रकाश का कौन सा रंग किसी प्रिज्म से गुजरते समय सबसे अधिक विचलन प्रदर्शित करता है? तो फ्रेंड जो वस्तु का रंग होता है वो तरंग दैर्ध्य, ध्यान रखिएगा, जो वेवलेंथ होती है या तरंग दैर्ध्य होती है उसके द्वारा निर्धारित किया जाता है। इसीलिए आपको पता है कि जो ट्रैफिक सिग्नल्स होती हैं उसमें रेड लाइट का यूज किया जाता है। ठीक है, और फिर लिखा हुआ है कि प्रकाश का कौन सा रंग किसी प्रिज्म के गुजरते समय सबसे अधिक विचलन प्रदर्शित करेगा, तो जो बैगनी कलर होगा, है ना, विबग्योर होता है ना, तो आप जितना राइट में शिफ्ट होंगे उतना कम विचलन होता है। इसीलिए रेड जो कलर होता है उसके आपके ट्रैफिक सिग्नल्स जो होते हैं वो रेड कलर के बनाए जाते हैं। या फिर आप देखोगे रोड के किनारे जो बैनर लगाती है हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया नहाई के द्वारा जो बैनर्स लगाए जाते हैं वो भी रेड कलर के ही होते हैं, क्योंकि उनमें विचलन बहुत कम होता है और दूर से ही वो दिखाई दे देते हैं। ठीक है, और वायलेट कलर में आप कह सकते हैं सबसे अधिक विचलन देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 125, इमर्सन रॉड बनाने के लिए निम्न में से किस धातु का यूज किया जाता है? तो नाइक्रोम की मदद से इमर्शन रॉड बनाई जाती है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, जो इमर्शन रॉड होती है वो ना नाइक्रोम की सहायता से बनाई जाती है। अगला है क्वेश्चन नंबर 126, निम्न में से कौन सा नाभिकीय ईंधन भारत में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो फ्रेंड्स भारत में प्रचुर मात्रा में थोरियम पाया जाता है और प्रथम परमाणु संयंत्र जो था वो तारापुर एटॉमिक प्लांट था, ध्यान रखिएगा, तारापुर एटॉमिक प्लांट आपका भारत का पहला परमाणु संयंत्र था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 127, निम्नलिखित में से सही विकल्प का आपको चयन करना था। जिंक सल्फेट को ब्लैक जिंक भी कहा जाता है, तो ये बिल्कुल गलत लिखा हुआ है, ये जिंक सल्फाइड होता है, ध्यान रखिएगा, जिंक सल्फाइड है ना, जिंक सल्फाइड को ब्लैक जिंक कहा जाता है और कार्बोनिल क्लोराइड को फॉस्जीन भी कहा जाता है, तो ये भी ये वाला स्टेटमेंट सही लिखा हुआ है ना। दूसरा जो है कार्बोनिल क्लोराइड जो होता है इसको आप फॉस्जीन के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन इसमें क्वेश्चन नंबर 128, रस्सी बनाने में नायलॉन 66 बहुलक का प्रयोग किया जाता है, तो इसमें भी आपको सही कथन का ही चयन करना था। तो यहाँ पर नायलॉन 66 नहीं होता है, यहाँ पर होता है नाइलॉन 6, है ना, नाइलॉन 6 का यूज़ किया जाता है रस्सी बनाने के लिए। उसके बाद लिखा हुआ है कि रेनकोट बनाने में बैकलाइट का यूज़ किया जाता है, तो ये भी गलत लिखा हुआ है, दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, नाइदर वन नॉट टू इसका आंसर हो जाएगा डी। तो रेनकोट बनाने में किस मटेरियल का यूज़ किया जाता है, वो आपका होता है पॉली विनाइल क्लोराइड, है ना, पॉलीविनाइल क्लोराइड का आप कह सकते हैं पीवीसी, इसका यूज किया जाता है रेनकोट बनाने में। किस पदार्थ की वजह से कांच का रंग नारंगी लाल होता है? तो फ्रेंड्स सेलेनियम ऑक्साइड है ना, सेलेनियम ऑक्साइड।
जो सेलेनियम ऑक्साइड होता है उसकी मदद से जो कांच का रंग होता है वह नारंगी लाल कलर का दिखाई देता है। Due to which substance the colour of glass is orange red, तो ये आपका सेलेनियम ऑक्साइड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 130, रेडियोधर्मिता की खोज बर्जेलियस ने की थी और उत्प्रेरक की खोज हेनरी बेकरल ने की थी। तो दोनों स्टेटमेंट उल्टे लिखे हुए हैं, ध्यान रखिएगा। उत्प्रेरक की खोज आपकी बर्जेलियस ने की थी और रेडियोधर्मिता की खोज आपकी हेनरी बेकरल ने की थी, इसलिए दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो जाएंगे, नाइदर वन नॉट टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 131, कौन सी गैस हाइड्रोजन, मीथेन और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस का मिश्रण है? तो फ्रेंड जो कोल गैस होती है वो हाइड्रोजन, मीथेन और कार्बन मोनोऑक्साइड का मिश्रण होती है, ठीक है। कोल गैस आपकी हाइड्रोजन, मीथेन और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस का मिश्रण होती है। तो अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 132, निम्न में से सही विकल्प का आपको चयन करना था। फ्यूल ऑयल का प्रयोग उद्योग में ईंधन के रूप में किया जाता है, बिल्कुल सही है, पहला स्टेटमेंट आपका सही लिखा हुआ है। और गैसोलीन का उपयोग वाहनों के ईंधन के रूप में किया, किया जाता है, तो दोनों ही स्टेटमेंट फ्रेंड्स यहाँ पर सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 133, ओक पेड़ की लकड़ी का ऊष्मीय मान बताइए, है ना। What is the calorific value of the wood of oak tree? जो ओक ट्री होती है उसकी लकड़ी की कैलोरिफिक वैल्यू कितनी होती है? तो फ्रेंड्स ये 4729 से लेकर के 4750 कैलोरी प्रति किलोग्राम की इसमें कैलोरिफिक वैल्यू पाई जाती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 134, निम्न में से किस सौंदर्य प्रसाधन को बनाने के लिए एसीटोन, एथि, एथिल एसीटेट और बेंजिल अल्कोहल का यूज किया जाता है? For making of which of the following beauty product are acetone, ethyl acetate and benzyl alcohol used. तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा, आपका जो नेल पॉलिश रिमूवर होता है, है ना, जो नेल पॉलिश रिमूवर होता है उसको बनाने के लिए एसीटोन, एथिल एसीटेट और बेंजीन अल्कोहल का यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स का आंसर हो जाएगा बी, नेल पॉलिश रिमूवर। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 135, सही विकल्प का आपको चयन करना था और दो क्वेश्चन स्टेटमेंट यहाँ पर लिखे गए हैं। क्वार्ट्ज कांच का उपयोग विद्युत बल्ब बनाने में किया जाता है, तो फ्रेंड्स ये गलत हो जाएगा। जो इलेक्ट्रिक बल्ब होते हैं उसमें फ्लिंट ग्लासेस यूज किया जाता है, फ्लिंट ग्लासेस, ठीक है। क्वार्ट्ज कांच का यूज नहीं किया जाता, तो पहला गलत हो गया। पायरेक्स कांच का प्रयोग कार के हेडलैम्प बनाने में किया जाता है, तो दूसरा स्टेटमेंट इसमें बिल्कुल सही लिखा हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा ओनली टू, बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 136, निम्नलिखित में से किस रेशे का प्रयोग गद्दा और सोफे बनाने के लिए किया जाता है? Which of the following fibre is used in making mattress and sofa. तो फ्रेंड जो पॉलिएस्टर फाइबर होता है उसका यूज किया जाता है गद्दा और सोफा बनाने के लिए, ठीक है। तो पॉलिएस्टर रेशे जो होते हैं, डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 137, कौन सी औषधियां मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस के माध्यम से शरीर के ताप को नियंत्रित करती हैं? तो फ्रेंड जो प्रतिज्वरकारी औषधियां होती हैं, है ना, प्रतिज्वरकारी या फिर आप कह सकते हैं जो एंटीपायरेटिक्स जो होते हैं वो आपके मस्तिष्क में हाइपोथैलेमस के माध्यम से शरीर के ताप को नियंत्रित करते हैं। तो आंसर इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन नंबर 138। तो क्वेश्चन नंबर 138 है आपका, इसमें भी सही विकल्प का आपको चयन करना था। दो ऑप्शन दिए गए हैं, नाइट्रोबेंजीन का प्रयोग एसी और रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक के रूप में किया जाता है, पहला स्टेटमेंट है। Nitrobenzene is used as refrigerant in AC and refrigerator. तो जो नाइट्रोबेंजीन होता है फ्रेंड्स उसका यूज नहीं किया जाता है, बल्कि आप कह सकते हैं कि जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है सीएफसी, इसका यूज किया जाता है एसी और रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक या फिर आप कह सकते हैं रेफ्रिजरेंट के तौर पर, ठीक है। तो नाइट्रोबेंजीन नहीं होगा, इसका आंसर होगा सीएफसी, है ना, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। और दूसरा जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि क्लोरोबेंजीन का उपयोग डीडीटी नामक कीटनाशक के निर्माण में किया जाता है। Chlorobenzene is used in manufacture of the pesticide called DDT. दूसरा स्टेटमेंट एकदम करेक्ट लिखा हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, बी टू ओनली। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 139। तो यहाँ से फ्रेंड्स आपका मैथ का आप कह सकते हैं क्वेश्चन से स्टार्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको आंसर्स बता दूंगा और आपको ट्रिक बता दूंगा, आपको उसी ट्रिक से क्वेश्चन को सॉल्व करना है और आप लगा करके देखेंगे। अगर आपका आंसर नहीं आता तो कमेंट सेक्शन में आप इसे पूछ सकते हैं, हमारे जो मैथ्स के एजुकेटर हैं उनके द्वारा इसको रिजॉल्व किया जाएगा। आप में से अगर जो लोग पेड ग्रुप से जुड़े हुए हैं तो उनके लिए तो बहुत अच्छी सुविधा है, वो पेड ग्रुप में क्वेश्चन को तुरंत जा करके पोस्ट करेंगे, उनको एज सुन एज पॉसिबल वहाँ पर रिप्लाई दे दिया जाता है, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 113, एक सिलेंडर के वक्र सतह का क्षेत्रफल, मतलब जो कर्व्ड सरफेस एरिया सिलेंडर का, वो दिया हुआ है 2431 स्क्वायर सेंटीमीटर और if circumference of its base is 187 centimetre, मतलब जो आधार की परिधि है, है ना, सिलेंडर है और आधार कैसा होगा, आधार होगा इसका सर्किल जैसा, तो आधार की परिधि दे दी है आपको 187 सेंटीमीटर, मतलब 2 पाई आर की वैल्यू आपको दे रखी है और आपको ऊंचाई ज्ञात करनी है सिलेंडर की, है ना, ये आपको ज्ञात करना है हाइट। तो बहुत इजी सा क्वेश्चन है, एक तो आपको एरिया भी दे दिया, आर आप यहाँ से निकाल लोगे टू पाई आर बराबर वन एटी सेवन करके, तो इजी वे में आप एच को फाइंड आउट कर सकते हैं क्षेत्रफल के फॉर्मूले को लगा करके। इस तरह से आप करोगे फ्रेंड तो आंसर आ जाएगा आपका 13 सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 140, किसी आयताकार पार्क की लंबाई दी हुई है, चौड़ाई दी हुई है, उस वर्ग के विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल आयताकार पार्क के क्षेत्रफल के बराबर है। तो फ्रेंड्स आयताकार पार्क का आपको लंबाई और चौड़ाई दी गई है, तो यहाँ से आपका क्षेत्रफल निकल जाएगा, है ना, 48, और इसके बाद ये क्षेत्रफल आप बराबर कर देंगे वर्ग के क्षेत्रफल के, और वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है ए स्क्वायर, यहाँ से आप ए निकाल लेंगे और आपको पता है जो विकर्ण होता है वो क्या होता है, विकर्ण होता है आपका under root of A square plus A square, या फिर आप कह सकते हैं टू ए स्क्वायर, या आप कह सकते हैं रूट टू ए, है ना। तो रूट टू और ए के ऊपर रूट नहीं है, ध्यान रखिएगा, ए की जो भी वैल्यू आएगी आप पुट कर देंगे, आंसर आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा फोर रूट सिक्स, ध्यान रखिएगा, डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला है देखिए, पहले वर्ग का विकर्ण दिया हुआ है, दूसरे वर्ग का क्षेत्रफल दिया गया है, पहले वर्ग के क्षेत्रफल का दोगुना, मतलब पहले दूसरे वर्ग में एक रिलेशन दे दिया गया है, एक समीकरण बन जाएगा। अगर आपको फॉर्मूला पता होगा क्षेत्रफल के, वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा का स्क्वायर, ध्यान रखिएगा। सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स तो आंसर आपका आ जाएगा 16 सेंटीमीटर।
ठीक है, अगला क्वेश्चन है देखिए क्वेश्चन नंबर 142। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 142, यदि किसी सम षट्भुज का क्षेत्रफल 156 रूट थ्री वर्ग सेंटीमीटर है, इसका परिमाप आपको ज्ञात करना है। The area of regular hexagon is 156 root three square centimetre. तो सिंपल सा फॉर्मूला होता है, जो रेगुलर हेक्सागन होता है फ्रेंड्स उसके एरिया का फॉर्मूला होता है three root three by two into A square, है ना। तो एरिया आपको दिया हुआ है one fifty six root three, ये आप बराबर कर दीजिए three root three upon two A square की। यहाँ से आपको ए की वैल्यू निकालनी है, तो ये कट जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा बावन, और बावन को जब आप दो से गुणा करोगे तो ये आपका आ जाएगा 104। ये बराबर आ गया आपका ए स्क्वायर के। इसको फ्रेंड्स आप जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर जो आपको मिलेगा सॉल्व करने पे वो आपको 104 के फैक्टर करने होंगे, टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, दो दूनी चार और दो छंग बारह, तेरह दूना छब्बीस एंड टू वन जा टू, तो टू रूट ट्वेंटी सिक्स ये आ जाएगा। ये आपका क्या आ जाएगा, ये आपका ए आ जाएगा, ध्यान रखिएगा, है ना। अब ए आपका टू रूट ट्वेंटी सिक्स आ गया है और परिमाप ज्ञात करना है रेगुलर हेक्सागन का, तो परिमाप का फॉर्मूला होता है सिक्स ए, और जैसे ही आप सिक्स इंटू ए की वैल्यू रखेंगे टू रूट ट्वेंटी सिक्स तो आपका आ जाएगा ट्वेल्व रूट ट्वेंटी सिक्स, और ट्वेल्व रूट ट्वेंटी सिक्स फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सी ऑप्शन में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 143, दो वृत्तों की त्रिज्याएँ दी गई हैं और दोनों वृत्तों के केंद्र के बीच की दूरी दी गई है। उनकी जो कॉमन आप कह सकते हैं कॉर्ड है, है ना, सामान्य जीवा की लंबाई आपको ज्ञात करनी है। तो एक फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कि आप कह सकते हैं distance between the centre of circle two circles का स्क्वायर और आप कह सकते हैं प्लस रेडियस जो होता है R two minus R one का होल स्क्वायर। ये फॉर्मूला आप लगाइए, आपका आंसर आ जाएगा। इस तरह से जब आप करेंगे फ्रेंड्स तो इसका आंसर आ जाएगा 9.6 सेंटीमीटर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 144, त्रिभुज ए बी सी के बी सी के आंतरिक द्विभाजक ई पर मिलते हैं। तो कर लेते हैं इसको जल्दी से हम लोग। ये आपका त्रिभुज दिया गया है और A B C, B C के आंतरिक द्विभाजक सपोज कीजिए ये ई पर मिल रहे हैं और एंगल ए आपका दिया हुआ है 110 डिग्री, बी ई सी का मान आपको ज्ञात करना है। ठीक है, तो जो एंगल ई होता है फ्रेंड्स उसका फॉर्मूला होता है 90 plus half of angle A. ठीक है, 90 plus half of angle A, तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो 90 प्लस 110 का आधा आप करेंगे, है ना, तो ये आपका आ जाएगा 55 और यहाँ पर आ जाएगा इसको जोड़ने पर 145, तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी 145। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है 145। तो यहाँ पर आपको आप कह सकते हैं कि कुछ लाइन के पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स दिए गए हैं, आपको y की वैल्यू फाइंड करनी है, है ना।
Y की वैल्यू आपको यहाँ पर फाइंड करनी है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स y का मान आ जाएगा c माइनस फाइव। इसको आपको सॉल्व करना होगा, खुद से आप सॉल्व कीजिएगा, अगर नहीं होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 146, एक ध्वजदंड पर लगे हुए झंडे का 60 मीटर से ऊपरी सिरा और निचले सिरा का उन्नयन कोण क्रमशः, यहाँ पर दो डिग्री एंगल दे दिए गए हैं, फोर्टी, फोर्टी फाइव डिग्री और थर्टी डिग्री। सिंपल आपको झंडे की ऊंचाई ज्ञात करनी है तो टेन फोर्टी फाइव और टेन थर्टी का आपको एक्चुअली में यहाँ पर मान रखना है। टेन फोर्टी फाइव टेन थर्टी मान कर कीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आएगा A twenty five point three six metre. अगला है दो कोणों का योग और अंतर क्रमशः दे रखा है, है ना, और दोनों कोणों की आपको माप याद करनी है डिग्री में। आंसर इसका आएगा फ्रेंड्स सेवेंटी और फोर्टी डिग्री। अगला क्वेश्चन है sine three sixty degree plus x plus cos x का मान आपको ज्ञात करना है, तो इसका मान फ्रेंड जीरो डिग्री आ जाएगा। इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है question number one forty five, one forty nine, सौ विद्यार्थियों की एक कक्षा में साठ परसेंट लड़कियां और एवरेज का ये क्वेश्चन है, है ना, एवरेज का क्वेश्चन है, आंसर इसका आ जाएगा वन थर्टी टू, तो मतलब वन फोर्टी नाइन का आंसर होगा डी। इन सारे क्वेश्चंस को आपको खुद से सॉल्व करना है। वन फिफ्टी का आप देखेंगे तो आंसर ये भी एवरेज का क्वेश्चन है, आंसर इसका आ जाएगा सिक्स फोर्टी एट। एक आपको दिया हुआ है एक्स के एक वैल्यू दी हुई है, आपको रूट एक्स का मान बताना है। तो फ्रेंड्स अगर three minus two root three, three minus two root three का आप होल स्क्वायर कर दें तो आपको यही मिल जाएगा, ठीक है। अगला है one fifty two, twenty five मदों के लिए या फिर ट्वेंटी फाइव आइटम्स के लिए सिग्मा एक्स का मान दिया है, आपको माध्य निकालना है तो सेवन ट्वेंटी फाइव को आप डिवाइड कर दीजिए ट्वेंटी फाइव से, आंसर आपको मिल जाएगा फ्रेंड्स ट्वेंटी नाइन। अगला है नीचे दिए गए डाटा का रेंज ज्ञात करना है तो हाईएस्ट माइनस लोएस्ट है ना, हाईएस्ट माइनस लोएस्ट आप फाइंड करेंगे तो आपको मिल जाएगा फोर्टी एट। अगला है सिंपल सा कैलकुलेशन है, इसको आप सॉल्व करेंगे, आंसर आपका ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। ऐसे कभी भी कोई कैलकुलेशन दिया हो तो आपको ध्यान रखना है कि बॉडमास का ही रूल आपको लगाना है, B bracket open divide multiply addition और सब्सट्रैक्शन। अगला है question number 155, x minus one upon x का मान दिया गया है, x cube minus one upon x का क्यूब का मान आपको निकालना है तो सिंपल आप दोनों साइड में क्यूब कर दीजिए, है ना, x minus one upon x का होल क्यूब एक साइड आ जाएगा और सात का क्यूब आपका आ जाएगा तीन सौ तिरालीस। तो x minus one upon x का होल क्यूब आप करेंगे तो आ जाएगा a cube minus b cube, है ना, और माइनस थ्री ए बी जब आप करेंगे तो ये एक्चुअली में ए बी तो x into one upon x होगा जो कि कट जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर आपका तीन इसमें और जुड़ जाएगा, है ना। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इस तरह से जब आप फ्रेंड्स इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर खैर इसका सिर्फ वन थ्री सिक्सटी फोर आएगा, कैलकुलेशन में कहीं मिस्टेक हुई होगी। तो यहाँ पर ए माइनस बी के होल क्यूब का आपको फॉर्मूला लगाना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 156। तो यहाँ पर ये एक कैलकुलेशन दिया हुआ है, आपको रूट वैल्यू सबकी उठाकर रख देनी है। 131 किसका क्यूब रूट है, तो 131 आपका 11 का क्यूब रूट है, आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है।
अगला है यहाँ पर टू एक्स का मान दिया हुआ है, आपको x minus one upon four x का मान ज्ञात करना है। आंसर फ्रेंड्स इसका आ जाएगा टू, ठीक है, सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा और इससे पहले वाले का सत्तर आंसर आएगा, ठीक है। ये जो रूट वाला था इसका आंसर आपका सेवेंटी आएगा और वन फिफ्टी सेवन का आंसर आपका आ जाएगा टू। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन फिफ्टी एट, तो ये भी मेंसुरेशन का क्वेश्चन है और आंसर इसका आ रहा है ट्वेंटी फोर। ये सारे क्वेश्चंस के आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए और इसको सॉल्व जरूर कीजिएगा। 159 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसका आंसर होगा बी, ठीक है। ये स्पीड डिस्टेंस टाइम के क्वेश्चन है। और इसके बाद आपका 160 है, ये आपका चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का क्वेश्चन है। आपको simple P R T upon hundred minus P into one plus R upon hundred S to power N minus one, ये आपको दे रखा है और आपको धनराशि ज्ञात करनी है, ठीक है। अंतर इसका क्या दे रखा है 45, इस इक्वेशन को आप सॉल्व करेंगे तो आंसर आपका आ जाएगा अट्ठारह हज़ार, ठीक है, अट्ठारह हज़ार रुपये इसका आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन एक सौ इकसठ, वार्षिक दर पर साधारण ब्याज क्या होगा? तो फ्रेंड्स आर दिया हुआ है, टी दिया हुआ है और पी दिया हुआ है, तो P R T upon hundred ये फॉर्मूला आपको यहाँ पर लगाना है। दो संख्याएं, तीसरी संख्या की क्रमशः तीस परसेंट और चालीस परसेंट है, तो परसेंटेज का क्वेश्चन है, बहुत ईजी सा, इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। आंसर इसका आएगा सेवेंटी फाइव परसेंट। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 163, एक व्यक्ति पंद्रह रुपए में इतने, ये सी पी एस पी का क्वेश्चन है, है ना, प्रॉफिट लॉस का, तो इसका आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ फ्रेंड्स, आंसर इसका है forty five. Question number one sixty four, इसका आंसर आएगा friends fifteen thousand, C option. One sixty five का आंसर होगा फ्रेंड्स 150, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं। 166 का आंसर होगा friends three is to two, A option. 167 आपका हो जाएगा सी ऑप्शन 2800, और 168 का आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बी 128 डेज। 169 जो है फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा eighty one by eight is to one by three, ठीक है। और 170 का आंसर हो जाएगा C 24 days, time and work का क्वेश्चन है ये। और 171 का क्वेश्चन आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स 432, ठीक है, इसका आंसर होगा 432, रेशियो का एक क्वेश्चन है। 172 का 24 वर्ष आंसर हो जाएगा। 173, अब कैलेंडर वाले क्वेश्चन शुरू हो गए। 173 का आंसर है गुरुवार, और दूसरा वाला जो कैलेंडर वाला क्वेश्चन है उसका आंसर है मंगलवार, तो 174 का आंसर होगा मंगलवार। 175 ये क्लॉक वाला क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, 10.5 इसका आंसर होगा। और यहाँ से फ्रेंड्स हिंदी स्टार्ट हो जाती है, आपको पैराग्राफ में दिखा देता हूँ, आपको ये पढ़ना होगा खुद से, है ना। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और इसके बाद फ्रेंड्स इसके आंसर है पैराग्राफ वाले के, मैं बता देता हूँ। जो आपका 176 है इसका आंसर होगा उत्साह सी। जो 177 है फ्रेंड्स, 177 नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा आपका ए।
उसके बाद 178 नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा आपका बी। 179 क्वेश्चन नंबर का आंसर होगा फ्रेंड्स सी, सॉरी ए, आशा इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। 179 का ए आशा होगा। तो यहाँ से आइए देख लेते हैं। तो सबसे पहले निम्नलिखित में से कौन सा खिन्न शब्द का विलोम है? तो खिन्न का विलोम होगा आशा, ध्यान रखिएगा। 179 खिन्न का विलोम होगा आशा, अपोजिट पूछ रहा था। उसके बाद 180 है, निम्न में से कौन सा लोभ शब्द का पर्यायवाची है? तो लोभ का पर्यायवाची होगा फ्रेंड्स संतोष, द्वेष, लोलुपता और घृणा। तो लोभ का पर्यायवाची पूछ रहा है तो ये आपका लोलुपता हो जाएगा, ठीक है। लोभ का पर्यायवाची आपका लोलुपता हो जाएगा। 181 है, निम्नलिखित में से कौन युग की गंगा और नींद के बादल के लेखक हैं? तो ये जो दोनों हैं फ्रेंड्स केदारनाथ अग्रवाल, केदारनाथ अग्रवाल के रचनाएँ हैं युग की गंगा और नींद के बादल, नींद के बादल। अपील और नितांत क्रमशः किस भाषा के शब्द हैं? तो फ्रेंड्स अपील आपका अंग्रेजी से लिया गया है और जो नितांत है ये आपका बंगाली भाषा का शब्द है, ठीक है। वह अच्छी पुस्तक है वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? तो आपका निश्चयवाचक सर्वनाम आ जाएगा, वह अच्छी पुस्तक है में, है ना, वह अच्छी पुस्तक है वाक्य में निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। मैं तीन मिनट में आ रहा हूं, इसमें कौन सा कारक है? तो अधिकरण में पर अरे, है ना, अधिकरण कारक। मैं तीन मिनट में आ रहा हूं तो अधिकरण कारक हो जाएगा में पर अरे। अगला है देखिए 185, 185 में आपसे पूछा गया है कि तद्भव शब्द का आपको चयन करना था, क्रोड, चित्रक, खत्री या चरवड़। तो फ्रेंड से जो खत्री वर्ड लिखा हुआ है यह आपका एक तद्भव शब्द है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 186, निम्नलिखित में से कौन सा शंका का पर्यायवाची नहीं है? तो शंका के पर्यायवाची ने पूछ रहा है नहीं है भ्रम, त्रुटि, ये तो शंका का पर्यायवाची है। विभ्रम, धोखा, ये भी शंका का पर्यायवाची है। प्रमाद और भ्रांति भी शंका का पर्यायवाची है। वाद और तर्क, ये फ्रेंड्स शंका का पर्यायवाची नहीं है, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा उर्वरा और आबाल का विलोम शब्द है? तो फ्रेंड्स उर्वरा का तो विलोम हो जाएगा बंजर और आबाल का हो जाएगा वृद्ध, ठीक है। उर्वरा का हो जाएगा बंजर और आबाल का हो जाएगा वृद्ध। 188 है, छिपे वेश में रहना तथा मास के किसी पक्ष की चौदहवीं तिथि, है ना, छुपे वेश में रहना। अब ये पूछ रहा है वाक्यांश के लिए एक शब्द, तो आप कह सकते हैं ये हो जाएगा छंदवेश, ठीक है, छिपे वेश में रहना। और मास के या जो महीना होता है, माह होता है, उसके किसी पक्ष की चौदहवीं तिथि क्या कहलाती है? चतुर्दशी, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। 189 है आपका, रसा तथा दुर्रर के लिए क्रमशः अनेकार्थी शब्द क्या होंगे? तो फ्रेंड्स रसा का जो अनेकार्थी होगा वो जीव होगा और दुर्रर का अनेकार्थी आपका बादल हो जाएगा। उसके बाद राम विद्यालय पहुँच गया वाक्य में, पहुँच गया शब्द कौन सी क्रिया है? तो ये आपकी संयुक्त क्रिया है, है ना, मतलब गया भी है और वहाँ पर पहुँचा भी है, तो ये आपकी संयुक्त क्रिया हो जाएगी। उसके बाद 191 है, एक आँख से देखना, मुहावरे का अर्थ बताना है, दो मुहावरे लिखे हुए, एक आँख से देखना और आंधी के आम होना। तो फ्रेंड्स एक आँख से देखने का मतलब होता है समान भाव से देखना, मतलब बिना भेदभाव किए आप एक आँख से सब कुछ देख रहे हो या एक आँख से दो लोगों को देखने का देख रहे हो, तो इसका मतलब बिना भेदभाव किए आप सिमिलरिटी की भावना आप यहाँ पर, या आप कह सकते हैं समानता की भावना पैदा कर रहे हैं। आंधी के आम होने का मतलब होता है फ्रेंड्स सामयिक लाभ होना, है ना। आंधी का आम, जब आंधी आती है तो बहुत सारे आम गिर जाते हैं, तो ये मतलब हर वक्त नहीं होता है, है ना, जब आंधी आएगी तभी होगा। तो जब किसी को सामयिक लाभ होता है, किसी पर्टिकुलर डे में अगर किसी को बहुत ज़्यादा लाभ हो गया तो ये सामयिक लाभ होता है, आंधी के आम होना। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन यहाँ पर है, क्वेश्चन नंबर 192, निम्नलिखित विषयों में से शुद्ध वाक्यों का चयन करना था। शुद्ध वाक्य नहीं है, शुद्ध शब्द है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। द्वारका और हतोत्साहित, तो द्वारका और हतोत्साहित तो सही लिखा हुआ है, प्रदर्श प्रदर्शिनी ये गलत लिखा हुआ है, शुद्ध ये भी गलत लिखा हुआ है, और श्रृंगार अंतर्धन ये भी गलत लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स जो ए ऑप्शन है द्वारका और हतोत्साहित, ये आपका करेक्ट लिखा हुआ है, यही शुद्ध आपको चयन करना था। 193 है, चंद्रोदय तथा महौषध में क्रमशः कौन सी संधि है? तो चंद्रोदय में आपकी गुण संधि है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, और जो महौषध है इसमें आपकी वृद्धि संधि है, है ना, ह पे आ की मात्रा, उसके ऊपर औ की मात्रा, तो वृद्ध संधि हो जाएगी आपकी महौषध में, ध्यान रखिएगा। उसके बाद नीलोत्पलम तथा आत्मनिर्भर में क्रमशः कौन सा समास है? तो फ्रेंड जो नीलोत्पलम है ये आपका कर्मधारय समास है, और जो आत्मनिर्भर है ये आपका तत्पुरुष समास है, है ना, खुद पर निर्भर, तो पर आपका आ गया तत्पुरुष समास में आ जाएगा, ठीक है। वन पे नाइन्टी फाइव में आपसे पूछ रहा है कि कौन सा रस है, तो फ्रेंड्स हाय राम कैसे झेलें हम अपनी लज्जा अपना शोक, गया हमारे ही हाथों से अपना राष्ट्रपिता परलोक। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको पढ़कर ही व्यतीत हो रहा होगा कि ये करुणा रस है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 196, इसमें भी पूछा है कौन सा अलंकार है, तो मैं पढ़ता हूं। लखन सकोप वचन जब बोले, डगमगानी मही दिग्गज डोले, है ना। तो फ्रेंड्स इसमें अलंकार पूछा था और इसमें कुछ आपको दिख रहा होगा, बहुत बढ़ा चढ़ा करके बोला जा रहा है। लखन सकोप वचन जब बोले, मतलब जब लक्ष्मण जी बहुत गुस्से में बोलते हैं तो डगमगानी माही दिग्गज डोले, तो एक तरीके से बहुत बढ़ा चढ़ा करके व्याख्या की जा रही है, तो अतिशयोक्ति अलंकार होगा यहाँ पर, ठीक है।
आ, ई, उ सारे बड़े वाले हैं। री, ए ए, ओ, औ किस प्रकार के स्वर हैं? तो फ्रेंड्स ये आपके परंपरागत स्वर हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 198 है, गाजियाबाद, प्रबुद्ध नगर और बिजनौर के मध्य कौन सी भाषा बोली जाती है? तो गाजियाबाद यहाँ पर कौरवी बोली जाती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो प्रबुद्ध नगर, बिजनौर, इनमें यहाँ पर कौरवी बोली जाती है। अर्थ की दृष्टि से क्रिया विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? तो अर्थ की दृष्टि से क्रिया विशेषण फ्रेंड्स पाँच प्रकार के होते हैं। एक आपका होता है स्थानवाचक, ठीक है, फिर आपका होता है कालवाचक, कालवाचक के बाद आपका रीतिवाचक होता है, रीतिवाचक क्रिया क्रिया विशेषण, और फिर एक होता है आपका परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, और एक होता है आपका गुणवाचक क्रिया विशेषण। तो टोटल पाँच प्रकार के आपके क्रिया विशेषण होते हैं अर्थ की दृष्टि से, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अगला लास्ट क्वेश्चन है जो कि आज का निम्नलिखित में से कौन स्त्रीलिंग है? तो दल वर्ग पुल्लिंग है, कंचनजंगा सतपुड़ा पुल्लिंग है, गेहूँ बरगद पुल्लिंग है, मछली और भीड़ ये आपके स्त्रीलिंग वर्ण है, ठीक है। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, मछली और भीड़। इसके बाद फ्रेंड्स रीजनिंग के जो one to twenty five questions थे उनके आंसर्स मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप लोग को इसको खुद से सॉल्व करना होगा। यदि आपको कोई इशू आता है तो आप इसको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा ए फिफ्टी वन हंड्रेड। उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा friend C U V W, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर फाइव को देख लेते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर होगा friends A. Question number seven का आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर हो जाएगा friends A husband. Question number nine का आंसर हो जाएगा friends B. Question number ten का आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए, ठीक है, ए ऑप्शन होगा क्वेश्चन नंबर टेन का। और क्वेश्चन नंबर इलेवन यहाँ पर आप देख सकते हैं, ब्लड रिलेशन के कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, तो कथन और निष्कर्ष के क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ए, ध्यान रखिएगा सभी कथन एक साथ आवश्यक होंगे इसमें। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है इसका आंसर हो जाएगा बी, है ना, बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। और क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में भी आप कह सकते हैं डायरेक्शन का क्वेश्चन एक दिया हुआ है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर हो जाएगा ए दक्षिण पूर्व, ए दक्षिण पूर्व इसका राइट आंसर होगा। अब इसमें देखिए ऐसे क्वेश्चन में कभी-कभी क्या होता है कि यदि आप ये डाटा देख रहे हैं किलोमीटर किलोमीटर, तो आप इसको एग्जैक्ट बनाने लगते हैं, जबकि यहाँ पर सिर्फ डायरेक्शन पूछा गया है, तो ये 10 किलोमीटर और 20 किलोमीटर में छोटा बड़ा आपको बनाने की आवश्यकता नहीं है, आपको सिर्फ यहाँ डायरेक्शन से मतलब है, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, जैसे दक्षिण पूर्व लिखा है तो फ्रेंड्स ये होता है नॉर्थ साउथ, ये आपका वेस्ट है, ये आपका ईस्ट है, ये आपका नॉर्थ ईस्ट हो जाएगा, ये आपका साउथ वेस्ट हो जाएगा, ये आपका नॉर्थ वेस्ट हो जाएगा और ये आपका साउथ ईस्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो चार डायरेक्शन है इनको भी आपको ध्यान में रखना होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 14 है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी, है ना। क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर हो जाएगा बी। छह के विपरीत पूछा गया क्या होगा, तो छह के विपरीत यहाँ पर तीन होगा। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर, अब ऐसे इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे आप, तो आपको सिक्स के अपोजिट पूछा गया था तो सिर्फ सिक्स वाले पे आप फोकस कीजिए। तो एक आप ये ले सकते हैं सिक्स वाला और एक आप ये ले सकते हैं। तो यहाँ पर सिक्स के आप कह सकते हैं एडजेसेंट वन एंड फोर है और सिक्स के एडजेसेंट टू एंड फाइव है, है ना। अब यहाँ पर देखिए वन एंड टू एडजेसेंट दिया हुआ है, वन एंड टू अगर एडजेसेंट दिया हुआ है तो वन तो टू के विपरीत हो नहीं सकता, तो इसका मतलब वन किसके विपरीत होगा, वन आपका फाइव के विपरीत हो जाएगा और जो फोर है ये टू के विपरीत हो जाएगा, है ना। फोर यहाँ से टू के विपरीत आ जाएगा, तो इस तरह से छः के विपरीत एक ही बचा जो कि तीन है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। तो इस तरह से क्वेश्चन किया जाता है। पंद्रहवें का आंसर हो जाएगा बी का तीन। सोलहवें क्वेश्चन को आप देखेंगे फ्रेंड, सोलहवें का आंसर हो जाएगा डी, है ना, इसका आंसर हो जाएगा डी। उसके बाद है सत्रहवां, सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर होगा, सेवनटीन्थ क्वेश्चन का आंसर आपका सी आ जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स एटीन्थ क्वेश्चन का आंसर आप देखेंगे तो ये आपका बी आ जाएगा। जो सत्रहवां क्वेश्चन था वो आपका डिसीजन मेकिंग का था, ध्यान रखिएगा। और ये आपका पूर्व धारणा और कथन का क्वेश्चन है एटीन्थ क्वेश्चन, तो इसका आंसर होगा बी। ठीक है, केवल धारणा दो निहित है इसमें, तो इसको आपको सॉल्व करना होगा। उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर होगा फ्रेंड्स ए, ए मतलब केवल धारणा एक निहित होगा इसमें, ठीक है, नाइनटीन्थ क्वेश्चन में। ट्वेंटियथ क्वेश्चन फ्रेंड्स देखेंगे आप कोडिंग डिकोडिंग का है, तो ट्वेंटियथ क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा सी। और ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आपका ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट के बाद ट्वेंटी सेकेंड है, इसका आंसर होगा डी। ट्वेंटी सेकेंड का आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, ये क्वेश्चन आपको मैं दिखा दे रहा हूँ, ये आपका क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा डी। उसके बाद फ्रेंड्स ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी, माँ या मदर। ठीक है, और ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी। ट्वेंटी फोर के बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आंसर है बी, केवल धारणा दो आप कह सकते हैं या केवल निष्कर्ष दो का अनुसरण किया जा रहा है यहाँ पर। तो सिलोजिज्म का क्वेश्चन है यहाँ पर, कुछ सांप अजगर है, तो इसको आप कैसे बना सकते हैं, कुछ सांप अजगर हैं, तो ये अगर स्नेक है और ये अगर पाइथन है तो कुछ स्नेक पाइथन हो जाएंगे, कुछ पाइथन हिरन हो जाएंगे, तो कुछ पाइथन आपके डियर हो जाएंगे। सभी हिरन अगर तोते कह रहा है तो आपको ये इस तरह से बनाना होगा पूरा सर्कल पैरेट, है ना, और कुछ तोते गाय हैं तो कुछ तोते आपके काऊ हो जाएंगे यहाँ से। तो इसके बाद आपको निष्कर्ष निकालना होगा यहाँ से। तो फ्रेंड्स से जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है हमारा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आंसर है बी, केवल दो अनुसरण करता है, ठीक है, केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है।
और यहाँ से फिर क्वेश्चन नंबर 26 से हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। Okay friends, so thank you so much for participating in this test.